नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल पे एक और न्यू वीडियो के साथ। तो आज मैं आप लोगों के साथ में स्लीव का Design लेकर के आई हूँ। तो सबसे पहले जिस तरीके से हम स्लीव की कटिंग करते हैं उस तरीके से हमें स्लीव की कटिंग कर लेनी है। तो ये जो स्लीव की लंबाई रहेगी वो 10 इंच पे है, तो प्लस उसमें एक इंच एक्स्ट्रा ले लेना है। आधा इंच ऊपर मार्जिन जाएगा और आधा इंच नीचे, इसलिए एक एक इंच एक्स्ट्रा मार्जिन लेते हैं। और उसी को बॉटम के साइड पे भी जितना आपका मेजरमेंट है उस हिसाब से ले लें। तो यहाँ पे मैं बॉटम के साइड साढ़े पाँच इंच रखते हुए और डेढ़ इंच मार्जिन का रखी हूँ, क्योंकि ब्लाउज में भी डेढ़ इंच मार्जिन का रखा गया है इसी वजह से। और सा तीन इंच पे डाउन करते हुए और ऊपर की तरफ से ढाई इंच पे डाउन करते हुए, और जिस तरीके से आप स्लीव की कटिंग करती हैं बस उसी तरीके से स्लीव की आपको कटिंग कर लेनी होती है अस्तर वाले कपड़े पे। उसके बाद आप मेन कपड़े पे कटिंग करें। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे अस्तर वाले कपड़े पे स्लीव की कटिंग कर ली हूँ, जितना मेजरमेंट है उस हिसाब से। अब अस्तर वाले कपड़े को मेन कपड़े के ऊपर रख करके और उसकी भी कटिंग कर लेनी है। अस्तर वाले कपड़े को भी चार बार फोल्ड कर लेना है ताकि दोनों स्लीव एक ही बार में निकल जाए। और मेन कपड़े को भी मैंने यहाँ पे दो बार फोल्ड किया है, डबल कपड़ा रख करके, तो चार फोल्ड हो गया है, तो दोनों स्लीव की कटिंग एक ही बार निकल जाएगी। तो इसी तरीके से अस्तर वाला कपड़ा रख करके मेन कपड़े की भी हमें कटिंग कर लेनी है। जो लोग भी चैनल पे न्यू हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों को वीडियो कैसा लगा। तो स्लीव की कटिंग हो चुकी है, अब हमें उसकी Design बनानी है। तो Design बनाने के लिए पहले हमें बुकरम लेना है। तो बुकरम की पट्टी ले लिए हैं जिसकी चौड़ाई रहेगी डेढ़ इंच, डबल में फोल्ड करके मैं यहाँ पे तीन इंच ले रही हूँ। तीन से चार इंच है डबल में फोल्ड करने के बाद, क्योंकि दोनों ये दो पार्ट में डिवाइड हो जाएंगे, कट जाएंगे, उसके बाद फिर कम ही रहेगा, इसी वजह से डेढ़ आधा इंच डाउन करते हुए हमें निशान लगा लेना है, सॉरी एक इंच पे निशान लगा लेना है। और उस निशान को मिलाते हुए हमें सीधी लाइन खींच लेनी है। और ये देखिए सीधी लाइन खींच लेने के बाद इस तरीके से राउंड सर्कल में हमें निशान लगाना है। जिस तरीके से कोई भी राउंड शेप का कोई भी चीज़ ले लें, उसको इस तरीके से आधा इधर और आधा उधर रखते हुए और निशान लगा लेंगे। निशान लगाने के बाद बीच से बुकरम को कट करके हटा देंगे और उसके बाद जिस शेप में निशान लगा हुआ है उसी शेप में हमें बुकरम की कटिंग कर लेनी है। तो Design जो है, Design की कटिंग हो जाएगी। ये देखिए इसी तरीके से। अगर आप इसको और थोड़ा छोटा बनाना चाहते हैं तो जो राउंड वाला चीज़ है जिससे आप राउंड निशान लगा रहे हैं उसको थोड़ा छोटा लें। तो ये देखिए दोनों कटिंग हो चुकी है दोनों पार्ट की। ये दो भाग एक ही स्लीव में लगेंगे, दोनों स्लीव के लिए चार भाग चाहिए तो दो भाग एक स्लीव में लगेगा। तो मैं आपको एक ही स्लीव की Design बना करके बताऊंगी, सेम तरीके से दूसरा भी स्लीव का Design बनेगा। तो बुकरम की कटिंग हो चुकी है, अब हमें लाइनिंग का कपड़ा लेना है। तो ये देखिए अस्तर वाले कपड़े पे इसको अटैच कर लेना है।
अच्छे से मिला करके रखेंगे। और जो Design की कटिंग हो चुकी है उसी Design पे हमें सिलाई लगा लेनी है बुकरम के ऊपर। जिस शेप में Design कटी हुई है उसी शेप में हमें बुकरम पे सिलाई लगा लेनी है पूरे में। अब देखिए दोनों इसी तरीके से Design पे सिलाई लग करके तैयार हो चुका है। अब जो बाहर के साइड के जो कपड़े हैं उसको भी फोल्ड करके अंदर के साइड पे एक सीधी सिलाई लगा लेनी है। मेरे चैनल को आप लोगों की सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, तो प्लीज़ आप सभी लोग सपोर्ट कीजिए। फुल वीडियो देखा कीजिए। जो लोग भी चैनल पे न्यू हैं सब्सक्राइब कर दिया करिए बेल बेल आइकन के साथ में, ताकि जो भी मैं न्यू वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आ जाए। तो ये देखिए दोनों पार्ट जो है वो बन करके तैयार हो चुका है। अब हमें स्लीव का कपड़ा लेना है, अस्तर वाले और मेन कपड़े को दोनों को, और मेन कपड़े को अस्तर के साथ में अटैच कर लेना है। सीधा वाला जो पार्ट रहेगा मेन कपड़े का वो ऊपर रहेगा इस तरीके से, और उसके नीचे अस्तर का कपड़ा रखना है, क्योंकि इसको हमें पलटना नहीं है, बस इसी तरीके से अटैच कर लेना है। और चारों तरफ सिलाई लगा करके अटैच कर लेंगे। पक्की वाली सिलाई लगानी है, कपड़े पे हाथ फेरते जाएंगे ताकि कपड़े में बिल्कुल भी सल ना पड़े। अच्छे से फिनिशिंग की सिलाई लगा देंगे। पूरे स्लीव पे सिलाई लग चुकी है। अब जितना भी एक्स्ट्रा कपड़ा निकलेगा उसको हमें कटिंग करके हटा देनी है। तो ये देखिए कटिंग करके हटा दी है। अब हमें स्लीव का कपड़ा लेना है और Design लेना है। बीच में इस तरीके से सेट करते हुए दोनों भाग को रखेंगे आमने सामने करते हुए, और बिल्कुल बीच में सेंटर में कट लगा लें नीचे और ऊपर दोनों साइड, और उसी के बीच में हमें ये Design जो बना हुआ है उसको रख करके पहले पिन लगा करके अटैच कर लेना है, ताकि बिल्कुल भी इधर उधर ना हो, आमने सामने Design जो है वो अच्छे से आए फिनिशिंग के साथ में। अब हमें Design के ऊपर सिलाई लगा लेनी है, मगर इस बार बुकरम पे सिलाई नहीं लगानी है, बुकरम के पास में कपड़े पे सिलाई लगानी है। बिल-, बुकरम के बिल्कुल किनारे पे लगाएंगे जो कपड़ा है उसी पे। अच्छे से फिनिशिंग के साथ सिलाई लगाएंगे, क्योंकि लास्ट सिलाई है, इसी से पूरा Design जो है वो अच्छे से उभर करके आएगा। इसी तरीके से दोनों तरफ सिलाई लगा लेना है, इधर भी और उधर भी, दोनों साइड में। तो दोनों साइड में सिलाई लग चुका है, पिन निकाल देना है। पिन निकालने के बाद इसकी हमें कटिंग करनी है। जिस तरीके से सिलाई लगा है उसी तरीके से हमें कटिंग कर करके दोनों पार्ट जो है अलग-अलग कर लेना है। सावधानी से सिलाई जो है वो कटे नहीं, अच्छे से सावधानी से कपड़े की कटिंग करेंगे।
ये देखिए इस तरीके से हमें कपड़े की कटिंग कर लेनी है और पूरे जितने भी Design बने हुए हैं आस्तीन पे उस पर हमें छोटे छोटे कट लगाने हैं। जो कॉर्नर है वहाँ पे अच्छे से कट लगाने हैं ताकि Design अच्छे से उभर करके आए। ये देखिए कट लगाने के बाद इसको पलट करके इस तरीके से सीधा कर लेना है। तो कुछ इस तरीके का इसका Design का जो है वो लुक दिखाई देगा। अब इसको अच्छे से फिनिशिंग के साथ सेट करते हुए हमें एक सिलाई लगा लेनी है, बिल्कुल कॉर्नर पे सेट वाली सिलाई लगा लेंगे। किसी भी नुकीले चीज़ की मदद से इसके जितने भी कॉर्नर है वो आराम से निकल जाते हैं। तो देखिए पूरे Design पे हमें सिलाई लगा लेनी है। सिलाई लग चुका है। इसका जो अलग पार्ट है, दो पार्ट है, तो दोनों पार्ट पे इसी तरीके से हमें सिलाई लगा लेनी है। तो ये देखिए दोनों पार्ट पे सिलाई लग गया है। अब हमें क्या करना है, सुई लेना है, सुई में धागा डालना है डबल फोल्ड करके, और ये जो अलग अलग पार्ट है इसको आमने सामने मिलाते हुए हमें ज्वाइंट करना है सुई की मदद से। आप चाहें तो ज्वाइंट करते समय इस पे मोती लगा सकते हैं या बटन लगा सकते हैं, मगर मैं इसको बिल्कुल ही ऐसे ही प्लेन रख रही हूँ, ना तो मोती लगाऊंगी ना तो बटन लगाऊंगी, बस इसको ऐसे ही सिंपल रख रही हूँ मैं। आप अपने पसंद के अनुसार चाहें तो लेस भी लगा सकते हैं, पूरे Design पे बटन भी लगा सकते हैं और मोती भी लगा सकते हैं। जिस तरीके से बनाना चाहें उस तरीके से इसको बना सकते हैं। तो जो जितने भी राउंड बने हुए हैं उनको आमने सामने इसी तरीके से मिलाते हुए सिलाई लगा करके पक्का कर लेंगे, अच्छे से गांठ लगाएंगे और फिर धागे कट कर देंगे। सारे पे हमें सिलाई लगा करके ज्वाइंट कर लेना है। तो ये देखिए सिलाई लगने के बाद ज्वाइंट हो चुका है, कुछ इस तरीके का इसका लुक आ रहा है देखने में। अब हमें क्या करना है कि जो बाजू की चौड़ाई है उसी के नाप से हमें कपड़ा लेना है, मेन कपड़ा जो ब्लाउज का है उसको, और इसको हमें पट्टी लगा करके कवर कर देना है। दो इंच चौड़ी लेंगे कपड़ा, कपड़े की जो चौड़ाई रहेगी वो दो इंच है। इसको डबल में फोल्ड कर देंगे कपड़े को और उल्टे साइड से पट्टी लगाएंगे। ये देखिए इस तरीके से डबल में फोल्ड करके और उल्टे साइड से पट्टी लगाना स्टार्ट करेंगे। अब इसमें सीधी सिलाई लगा करके पट्टी को अटैच कर लेंगे। अब इसको पलट करके एक सेट की सिलाई लगा देंगे। और ये जो बुकरम वाला पार्ट आपको उल्टे साइड में दिख रहा है ओपन ओपन जैसा, तो उसको आप तुरपाई करके और पक्का कर सकते हैं, चाहे तो आप मशीन भी चला सकते हैं। मैं इस पर तुरपाई करूँगी। अब ये जो पट्टी है उसको सीधे तरफ लाते हुए सीधे की तरफ पलट देंगे और फिनिशिंग से सिलाई लगा देंगे।
यहाँ भी चाहें तो बॉटम पे लेस लगा सकते हैं अपने पसंद से, किसी भी तरीके से आप रख सकते हैं। मैं बिल्कुल सिंपल बना रही हूँ। इसका जो ब्लाउज का जो बैक पार्ट है वो भी इसी Design में बना हुआ है, तो उस पर भी मैं सिंपल ही रखी हूँ, लेस वगैरह नहीं लगाई हूँ, इसी वजह से इसको भी इसी तरीके से रख रही हूँ। इसका ब्लाउज का जो Design है उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप देखना चाहें तो देख सकते हैं। तो ये देखिए फाइनल इसका लुक इस तरीके से आ रहा है। Thank you so much video देखने के लिए। शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें।